नमस्कार साथियों, आप सभी का हमारे एजुकेशनल प्लेटफॉर्म Competition Community पर एक बार फिर से स्वागत है। अगर हम बात करें क्वेश्चन सेशन प्रोग्राम की तो reasoning का ये चौथा सेशन होने वाला है। इससे पहले ऑलरेडी आपके तीन सेशन कवर अप कराए जा चुके हैं, जहां पे हम लोगों ने अलग अलग एग्जाम में पूछे गए वेरियस टॉपिक के क्वेश्चंस को डिस्कस किया, जिसमें से अगर मैं बात करूं तो एक आपका काउंटिंग ऑफ फिगर्स पर बेस्ड था, दूसरे की अगर मैं बात करूं तो आपका क्यूब पर बेस्ड क्वेश्चन थे, और तीसरे की अगर मैं बात करूं तो calendar पर बेस्ड क्वेश्चंस को हम लोगों ने डिस्कस किया। तो I hope कि आप लोग सेशन से जुड़ करके लाभान्वित हो रहे हैं, अपनी जो कंटिन्यूटी है उसको बरकरार रखे हुए हैं और सिलेक्शन की ओर कहीं ना कहीं अग्रसर हो रहे हैं। उसी कड़ी में यहाँ पे आज हम लोग डिस्कस करेंगे coding decoding पर बेस्ड वेरियस एग्जाम्स में पूछे गए प्रश्नों को। यहाँ पे आपको जांचना है कि आप कितने तैयार हैं और जितना आप reasoning को आसान समझते हैं तो एग्जाम में पूछे गए प्रश्नों के माध्यम से यहाँ पे हम लोग जानेंगे कि एग्जाम का जो स्तर है, जो लेवल है, वो किस कदर यहाँ पे बढ़ चुका है और हमें कितना अपडेट रहने की ज़रूरत है, यानी कि आपके लेटेस्ट एग्जाम में पूछे गए प्रश्नों की यहाँ पे हम लोग चर्चा करने वाले हैं। तो आपको क्या करना है, आपको हमारे साथ कॉपी और पेन लेकर के जुड़ना है और कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है कि आज के सेशन में पूछे गए प्रश्नों में से कितने प्रश्नों के उत्तर आपके सही सही बने। क्लियर? तो चलिए स्टार्ट करते हैं यहाँ पे coding decoding का सेशन। और जैसा कि मैंने आपको पहले ही बताया है कि अगर आप डिटेल में किसी भी टॉपिक को कवर अप करना चाहते हैं तो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्लेलिस्ट का लिंक दिया हुआ है, जहां पर जाकर के आप reasoning से जुड़े हुए सारे के सारे टॉपिक्स को डिटेल में देख सकते हैं। तो यहाँ पे मैं बहुत ज़्यादा डिटेल में चर्चा नहीं कर रहा हूँ। बात करें अगर हम coding decoding की, तो एक बार अगर मैं इन शॉर्ट बात करूं तो आपको क्या-क्या बातें जानना अनिवार्य है। तो सबसे पहले अगर हम बात करें प्लेस वैल्यू, तो अल्फाबेट की प्लेस वैल्यू, अपोजिट लेटर्स और कुछ लॉजिक्स या पैटर्न्स आपको पता होने चाहिए। ये सभी जानकारियां आपको होनी चाहिए जिससे आप प्रश्नों को आसानी से बना पाए। तो अगर आपने अभी तक पैटर्न्स, लॉजिक्स या फिर अगर हम बात करें प्लेस वैल्यू याद करने की short tricks या अपोजिट लेटर्स याद करने की short tricks नहीं देखी तो आप उसको प्लेलिस्ट में जाकर के देख सकते हैं। क्लियर? चलिए स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। तो सेशन की अगर मैं बात करूं तो पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे आ चुका है, जो कि SSC जीडी 2021 के एग्जाम में पूछा गया प्रश्न है। प्रश्न की अगर मैं बात करूं तो आपका ये न्यूमेरिकल कोडिंग पर आधारित क्वेश्चन है, यानी coding decoding की अगर हम बात करें तो alphabetical coding, numerical coding, Chinese coding, various तरीके के कोडिंग्स आपको देखने को मिलेंगे। तो यहाँ पर अगर मैं बात करूं पहले प्रश्न की तो बोला है in certain code language short is written, short is coded as three double eight one five four zero. तो अगर आपको प्लेस वैल्यू याद है तो अभी तक आप क्वेश्चन को बना चुके होंगे। तो प्लेस वैल्यू की अगर मैं बात करूं यहाँ पे तो एस की प्लेस वैल्यू होती है 19 और यहाँ पे आपको देखने को मिला 38, यानी कि just double of place value.
नेक्स्ट लेटर की अगर मैं बात करूं तो एच की प्लेस वैल्यू होती है एट, ओ की होती है फिफ्टीन और टी की होती है ट्वेंटी। तो एट और फिफ्टीन आपको एज इट इज बनता हुआ दिखाई दे रहा है, जबकि लास्ट लेटर आपको ट्वेंटी का डबल बनता हुआ दिखाई दे रहा है। यानी कि अगर हम लॉजिक की बात करें तो फर्स्ट और लास्ट लेटर की प्लेस वैल्यू का जस्ट क्या कर देना था, हमें डबल कर देना था और बीच वाले जो आपके लेटर्स बच गए उनको एज इट इज यहाँ पे लिख देना था। तो अगर हम बात करें पूछे गए शब्द की, तो हमें बताना है यहाँ पे कोड किसके लिए, वाइन के लिए। तो डब्ल्यू की प्लेस वैल्यू कितनी होती है ट्वेंटी थ्री और इसका डबल करेंगे तो मिल जाएगा फोर्टी सिक्स। एक ऑप्शन हो गया आपका एलिमिनेट। लास्ट वाला आपका यहाँ पे है ई, ई की प्लेस वैल्यू होती है फाइव और इसका डबल करेंगे तो मिल जाएगा टेन, यानी कि ऑप्शन नंबर बी क्या हो जाएगा आपका राइट आंसर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए। तो एक तो यहाँ पे आपने देखा लॉजिक, दूसरा आपने देखा अप्रोच कि एग्जाम में हमें कैसे मिनिमम टाइम में मैक्सिमम नंबर ऑफ क्वेश्चंस अगर बनाने हैं। जैसा कि आपको पता है कि अगर मैं SSC की बात करूं या वेरियस जो भी आपके वनडे एग्जाम्स होते हैं, ठीक है, तो वहां पे टाइम मैनेजमेंट का बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है। तो आप कैसे मिनिमम टाइम में मैक्सिमम नंबर ऑफ क्वेश्चंस को बना सकें जिससे जो आपका बचा हुआ टाइम है उसको आप बाकी के सेक्शंस पे भी दे पाएं। क्लियर? चलिए बात करते हैं यहाँ पे अगले क्वेश्चन की। अगले अगर हम क्वेश्चन की बात करें तो बोला in a certain code language pleasant is written as B F M Q U O B T. Clear? अब प्लीजेंट की अगर हम बात करें तो यहाँ पे प्लीजेंट का कोड आपको दिया गया है। अप्रोच की बात करें तो अप्रोच भी मैंने आपको बताया था कि कैसे आपको कोड निकालना है। तो पहले कोशिश करेंगे डायरेक्ट, और अगर कठिनाई आती है या किसी प्रश्न में मुझे लगता है कि यहाँ पे हमको पूरा प्रोसेस फॉलो करने की जरूरत है तो उसको हम लोग यहाँ पे लिख करके भी बनाएंगे। तो यहाँ पे अगर मैं बात करूं प्लीजेंट की, तो प्लीजेंट में आप देख पा रहे हैं नंबर ऑफ लेटर्स कितने हैं, एट। और मैंने आपको बताया है कि जब नंबर ऑफ लेटर्स प्रश्नों में क्या हो, ज्यादा हो, लॉजिक आपको ना समझ में आ रहा हो, जैसे कि पी की बात करें तो सोलह, एल की बात करें तो बारह, ई की बात करें तो पाँच, ए का एक, एस का उन्नीस, ए का एक, एन का चौदह और टी का बीस। ये हो गई place value. In place value के आधार पर अगर आप देखेंगे तो सोलह से यहाँ पे आपको दो बनता हुआ दिखाई दे रहा है, बारह से यहाँ पे आपको छह बनता हुआ दिखाई दे रहा है, यानी कि सीधे सीधे बनता हुआ दिखाई नहीं दे रहा है। तो इसके लिए मैंने आपको क्या कहा, शुरू में ही बताया कि आपको प्लेस वैल्यू पता हो, आपको अपोजिट लेटर्स पता हो, साथ ही साथ आपको लॉजिक्स के साथ साथ पैटर्न भी पता हो, यानी कि कुछ बेसिक जानकारी आपको हो तो आप प्रश्न को आसानी से बना सकते हैं। अगर ये बेसिक जानकारी आपको है तो यहाँ पे आप इजीली क्वेश्चन को बना सकते थे। यानी कि मैंने कहा जब नंबर ऑफ लेटर्स क्वेश्चन में ज्यादा होते हैं तो हमें क्या करना होता है, उनको दो इक्वल पार्ट्स में डिवाइड कर लेना होता है। यहाँ पे अगर आप फर्स्ट हाफ की बात करेंगे तो ए से हो जा रहा है बी, यानी कि इसको अगर मैं इस प्रकार से लिखूं P L E A S A N T, pleasant. Clear? तो यहाँ पे इसको अगर मैं इस प्रकार से लिखता हूं तो आप क्लियरली देख सकते हैं B F M Q U O B T. Clear? तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ए से बी हो जा रहा है। इसके बाद अगर मैं बात करूं तो ई से ई से एफ हो जा रहा है, एल से एम हो जा रहा है और पी से क्यू हो जा रहा है। यानी कि इस प्रकार के पैटर्न से यहाँ पे आपको क्वेश्चन बनता हुआ दिखाई दे रहा है। एस से टी हो जा रहा है, टी से यू हो जा रहा है, ए से बी हो जा रहा है और एन से ओ हो जा रहा है। यानी कि सब में क्या हो रहा है, प्लस वन हो रहा है विद दिस पैटर्न। क्लियर? इस पैटर्न को फॉलो करते हुए सब में क्या हो रहा है, प्लस वन, यानी कि अगला लेटर हम यहाँ पे कंसीडर कर रहे हैं। उसी प्रकार अगर हम बात करें डिस्टेंस की, तो यहाँ पे टी से क्या हो जाएगा, यू हो जाएगा, यानी कि एक ऑप्शन एलिमिनेट। एस से अगर हम बात करें तो क्या हो जाएगा, टी हो जाएगा, जो कि आपको बाकी के तीन विकल्पों में दिखाई दे रहा है। आई से हो जाएगा जे, जिससे आपका एक ऑप्शन और एलिमिनेट हो गया, और डी से बात करें तो ई, जो कि आपको दोनों ऑप्शन में दिखाई दे रहा है। इसके बाद अगर हम बात करें तो ई से एफ, जो कि आपको केवल और केवल ऑप्शन नंबर सी में दिखाई दे रहा है, यानी कि ऑप्शन नंबर सी क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए। क्लियर? चलिए फटाफट से मूव ऑन करते हैं अगले प्रश्न पर। अगले यदि मैं प्रश्न की बात करूं तो आपका चाइनीज कोडिंग पर बेस्ड क्वेश्चन है, RRB ntpc के एग्जाम में पूछा गया प्रश्न है। बोला है if pencil is called pen, sorry substitutional coding पर बेस्ड आपका ये क्वेश्चन देखने को मिला, ठीक है। तो सब्स्टिट्यूशनल कोडिंग के लिए मैंने क्या बताया, सीधे हमें मूव ऑन करना होता है लास्ट सेंटेंस पे। लास्ट सेंटेंस की अगर हम बात करें तो यहाँ पे बोला है then which of the following can be used as protection against rain, यानी कि जब हमें बारिश से बचना होता है तो हम किसका उपयोग करते हैं, तो हम उपयोग करते हैं अम्ब्रेला, यानी कि छाते का। और अगर हम बात करें यहाँ पे अम्ब्रेला की, तो अम्ब्रेला को क्या कहा जा रहा है, तो अम्ब्रेला is called book, यानी कि आंसर की अगर हम बात करें तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। तो इस प्रकार से आप कम से कम समय में अधिक से अधिक प्रश्नों को क्या कर सकते हैं, बना सकते हैं। क्लियर? तो यहाँ पे अगर हम बात करें सब्स्टिट्यूशनल कोडिंग की, तो सब्स्टिट्यूशनल कोडिंग में अम्ब्रेला को क्या बोला जा रहा है, बुक बोला जा रहा है। और पूछा गया हमसे क्या कि हम रेन जब होती है, बारिश होती है, तो हम प्रोटेक्शन के लिए किसका इस्तेमाल करते हैं, तो हम इस्तेमाल करते हैं अम्ब्रेला का। और अम्ब्रेला को क्या बोला जा रहा है, बुक, तो आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी। चलिए मूव ऑन कर जाते हैं यहाँ पे अगले क्वेश्चन पे। अगले क्वेश्चन की अगर हम बात करें तो बोला है if the word cone is coded as, यानी कि वर्ड की अगर हम बात करें तो चार लेटर का है और इसके कोड की अगर हम बात करें तो आठ लेटर का है, यानी कि प्रत्येक लेटर की अगर हम बात करें तो उसके लिए दो लेटर्स एज अ कोड दिए गए हैं। तो अगर हम बात करें यहाँ पे सी की, तो सी के लिए अगर हम यहाँ पे कंसीडर करें ए और डी, तो यानी कि ये हो जाएगा आपका माइनस टू और ये हो जाएगा प्लस वन। इसी प्रकार अगर हम ओ की बात करें तो ओ में माइनस टू करोगे तो मिल जाएगा एम और प्लस वन करोगे तो मिल जाएगा पी, यानी कि ईच लेटर में हम क्या कर रहे हैं, माइनस टू कर रहे हैं और प्लस वन कर रहे हैं, उन दो लेटर्स को हम एज अ कोड कंसीडर कर रहे हैं। पूछा किसके लिए गया है, ओके हिंदी इंग्लिश यहाँ पे मिसमैच है, दो अलग अलग क्वेश्चन है, ठीक है, ये दो अलग अलग क्वेश्चन है, टेंशन नहीं लेना है। इस क्वेश्चन को मैं अलग से डिस्कस कर लेता हूँ और इसको मैं अलग से डिस्कस कर देता हूँ, ठीक है। ऑप्शन भी मैं आपको बता दूंगा कि क्या पर्टिकुलर आंसर होने वाला है इस पर्टिकुलर क्वेश्चन के लिए, ठीक है। तो पूछा गया यहाँ पे मास्क के लिए, तो मास्क यानी कि एम की प्लेस वैल्यू हो गई तेरह, ए की हो गई एक, एस की हो गई उन्नीस और के की हो गई ग्यारह। तेरह में से दो घटाओगे तो बनेगा ग्यारह, जो कि प्लेस वैल्यू होती है के की, प्लस वन करोगे तो चौदह, जो कि प्लेस वैल्यू होती है एन की।
तो यहाँ पे के एन के साथ में दो ऑप्शन दिखाई दे रहे हैं। इसके बाद अगर मैं बात करूं ए की, तो ए को हम 27 भी कंसीडर कर सकते हैं, क्योंकि जेड के बाद ए आएगा तो इसको हम 27 भी कंसीडर कर सकते हैं। इसको मैंने बहुत बार आप लोगों के साथ में डिस्कस किया हुआ है। तो अगर हम बात करें 27 में से दो घटाओगे तो बनेगा 25 और ए में एक जोड़ेंगे तो बनेगा यहाँ पे बी, और बी को हम 28 भी कंसीडर कर सकते हैं। यानी कि के एन वाई बी के साथ अगर हम जाएं तो यहाँ पे के एन वाई बी के साथ हमें केवल और केवल एक ऑप्शन दिखाई दे रहा है, ऑप्शन नंबर ए, यानी कि इस पर्टिकुलर क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए। अब ये जो दूसरा क्वेश्चन हमें हिंदी भाषा में दिखाई दे रहा है जो कि एक अलग प्रश्न है, इसको भी हम लोग यहाँ पे डिस्कस कर लेते हैं। क्लियर? चलिए, तो यहाँ बोला जा रहा है किसी सांकेतिक भाषा में क्लाउड को क्या लिखा जाता है, बी एन टी के सी, यानी कि सी की अगर हम बात करें तो सी से एक घटाएंगे तो मिल जाएगा बी, ओ से एक घटाएंगे तो मिल जाएगा एन, और यू से एक घटाएंगे तो टी, यानी कि सब में क्या हो रहा है, माइनस वन हो रहा है। पूछा किसके लिए गया है, मार्जिन में भी आपको सेम लॉजिक देखने को मिल रहा है, यानी कि M minus one L, A minus one Z, R minus one Q, G minus one F, I minus one H और एन माइनस वन एम। तो पूछा गया आपसे मोल्डिंग के लिए, तो मोल्डिंग की अगर हम बात करें तो यहाँ पे हो जाएगा 12, यहाँ पे हो जाएगा आपका 14, यहाँ पे हो जाएगा आपका 20, यहाँ पे हो जाएगा आपका 11, यहाँ पे हो जाएगा 3 और यहाँ पे हो जाएगा 8, यहाँ पे हो जाएगा 13 और यहाँ पे हो जाएगा 6। क्लियर? प्लेस वैल्यू आपको याद होनी चाहिए। प्लेस वैल्यू याद है तो अल्फाबेट टेस्ट पर बेस्ड क्वेश्चन हो, अल्फाबेटिकल सीरीज पर बेस्ड क्वेश्चन हो, अल्फाबेट से रिलेटेड एनालॉगी पर बेस्ड क्वेश्चन हो, या फिर coding decoding पर बेस्ड क्वेश्चन हो, आप इन सभी प्रकार के प्रश्नों को आसानी से बना सकते हैं चुटकियों में without using pen and paper. ठीक है, चलिए बात करते हैं अगले प्रश्न की। अगले यदि मैं प्रश्न की बात करूं तो आपका चाइनीज कोडिंग पर बेस्ड क्वेश्चन देखने को मिल रहा है। करना क्या होता है, यहाँ पे भी हम कैसे कम से कम समय में क्वेश्चन को बना सकते हैं, इसके ऊपर हम चर्चा करेंगे। तो कोड किसके लिए पूछा गया है, कोड हमसे पूछा गया है चेंज के लिए। अब ढूंढेंगे कि चेंज कहाँ दिखाई दे रहा है, तो चेंज एक हमें यहाँ पे दिखाई दे रहा है। इसके अलावा अगर मैं बात करूं तो आपको क्या कहीं और चेंज लिखा हुआ दिखाई दे रहा है, तो आपको और कहीं चेंज लिखा हुआ दिखाई नहीं दे रहा है। अगर कहीं और हमें चेंज दिखाई देता तो हम उन दोनों जाकर के देखते कि कॉमन जो चेंज है तो चेंज के लिए कॉमन एक कोड भी होता। लेकिन जैसा कि हमें चेंज और कहीं लिखा हुआ दिखाई नहीं दे रहा, तो हम क्या कर सकते हैं, यहाँ पे ऑफिस टाइम इसका कोड अगर हम निकाल लें तो यानी कि जो बचेगा, जो इन तीनों में से बच जाएगा वही कोड किसके लिए हो जाएगा, वही कोड हो जाएगा चेंज के लिए। अब हमें ढूंढना है ऑफिस और टाइम। तो ऑफिस की अगर मैं बात करूं तो ऑफिस केवल केवल हमें यहाँ पे दिखाई दे रहा है, जबकि टाइम हमें कहीं पे लिखा हुआ दिखाई नहीं दे रहा है। तो ऑफिस की बात करूं तो इन दोनों में एक आपका क्या होगा, कोड कॉमन होगा, जो कि क्या हो जाएगा आर ए पी, जो कि क्या हो जाएगा आर ए पी। बचा क्या आपका डब्ल्यू ए पी बच गया और जी ए पी बच गया, यानी कि इन दोनों में से हम निर्धारित नहीं कर सकते कि चेंज के लिए कौन सा कोड होगा। It means answer की अगर हम बात करें तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि चेंज का कोड या तो हो जाएगा आपका डब्ल्यू ए पी या फिर हो जाएगा आपका जी ए पी। क्लियर? तो इस प्रकार हम आंसर कर सकते हैं। चलिए मूव ऑन करते हैं यहाँ पे फटाफट से अगले प्रश्न पर।
अगले यदि मैं प्रश्न की बात करूं तो बोला है in a certain code language glowing is written as double G I L N O W. ठीक है, चलिए देखते हैं फटाफट से यहाँ पे लॉजिक क्या लगता हुआ हमें दिखाई दे रहा है। तो अगर हम ग्लोइंग की बात करें G L O W I N G, code की बात करें तो जी डबल डबल जी हो गया आपका, आई हो गया, फिर उसके बाद में हो गया आपका एल, फिर हो गया आपका एन, फिर हो गया आपका ओ और फिर हो गया W. Then how will be obvious be written in the same code language. ठीक है, तो यहाँ पे अगर हम लॉजिक की बात करें तो ध्यान दीजिए, ये जो आपका क्वेश्चन है ये क्वेश्चन आपका बेस्ड है सेल्फ कोडिंग पर, यानी कि जितने एलिमेंट आपको यहाँ देखने को मिल रहे हैं उतने ही एलिमेंट आपको यहाँ भी देखने को मिल रहा है, बशर्ते चेंज कहाँ देखने को मिल रहा है आपको इसके सीक्वेंस में। और अगर आपने सेल्फ कोडिंग पढ़ी है तो वहां पे मैंने आपको वेरियस लॉजिक्स बताए हैं, जिनमें से एक था आपका अल्फाबेटिकल ऑर्डर में वॉवेल कॉन्सोनेंट का अलग अल्फाबेटिकल ऑर्डर और वॉवेल और कॉन्सोनेंट का एक साथ अल्फाबेटिकल ऑर्डर। तो यहाँ पे अगर आपको प्लेस वैल्यू याद होगी तो आप ध्यान देंगे तो यहाँ पे सात, सात, नौ, बारह, चौदह, पंद्रह और तेईस, यानी कि ये जो आप नंबर्स देख पा रहे हैं आपके जो प्लेस वैल्यू इन लेटर्स की है वो इंक्रीजिंग ऑर्डर में आपको दिखाई दे रही है, या आप बोल सकते हैं असेंडिंग ऑर्डर में आपको दिखाई दे रही है। क्लियर? यानी कि हमने क्या किया है, वर्ड ग्लोइंग के लेटर्स को अल्फाबेटिकल ऑर्डर या फिर आप बोल सकते हैं असेंडिंग ऑर्डर में अरेंज किया है। इसी प्रकार जब हमसे पूछा जा रहा है ऑब्वियस के लिए तो हमें अरेंज नहीं करना है। अप्रोच देखिए यहाँ पे कैसे हम बनाएंगे, हमें अरेंज नहीं करना, हमें केवल ऑप्शंस को एलिमिनेट करना है। बाईस के बाद इक्कीस आ गया एलिमिनेट, फिर यहाँ पे बाईस के बाद दो आ गया एलिमिनेट, फिर यहाँ पे नौ के बाद पंद्रह आ गया eliminate, G double G I L, okay, पूछा किससे, ऑब्वियस के लिए। ठीक, ये वाला यहाँ पे एलिमिनेट नहीं होगा। यहाँ पे आप देख पा रहे पंद्रह के बाद नौ, यानी कि बड़ा बड़े प्लेस वैल्यू वाले लेटर के बाद छोटी प्लेस वैल्यू वाला लेटर है, तो ये हो जाएगा आपका एलिमिनेट। बचा आपका ऑप्शन नंबर सी, यही क्या हो जाएगा आपका आंसर हो जाएगा। आंसर की अगर हम बात करें तो देख सकते हैं यहाँ पे दो, नौ, पंद्रह, पंद्रह, उन्नीस, इक्कीस और बाईस, यानी कि आपको केवल और केवल क्या करना था, ऑप्शंस को एलिमिनेट करना था। यहाँ पे इसको जाकर के आपको अरेंज करने की आवश्यकता नहीं थी। क्लियर? चलिए मूव ऑन करते हैं यहाँ पे अगले प्रश्न पर। अगले यदि मैं प्रश्न की बात करूं, F M O P R A, F M O P R A का कोड आपको ये दी, दिया गया है eight three four two zero seven. इसी प्रकार अगर हम बात करें K Q M A T L is written as nine five three seven six one. अब इस प्रकार के प्रश्न में अगर आप लॉजिक लगाएंगे तो लगाते रह जाएंगे। तो ये मेरी बात ध्यान से सुनिए कि आपको इस प्रकार के प्रश्नों में सबसे पहला जो अप्रोच है वो क्या करने की आवश्यकता होती है। तो सबसे पहले आपको करना होता है, हमें ये देखना होता है जिसके लिए हमसे कोड पूछा गया है, जिस भी वर्ड के लिए हमसे कोड पूछा गया है, क्या हम उस शब्द का निर्माण दिए गए शब्दों के अक्षरों का उपयोग करके कर सकते हैं अथवा नहीं। तो आप देखेंगे यहाँ पे Q मिल रहा है, T मिल रहा है, M मिल रहा है, P यहाँ से मिल जाएगा, R यहाँ से मिल जाएगा और L यहाँ से मिल जाएगा। क्लियर? यानी कि सारे के सारे एलिमेंट आपके वही हैं, यहाँ पे एडिशनल हमें लॉजिक ढूंढने की आवश्यकता नहीं है।
अब हमें क्या देखना है कि इन दोनों में कॉमन क्या है, तो इन दोनों में कॉमन ए आपको दिखाई दे रहा है, ए यहाँ पे लास्ट एलिमेंट है और ए यहाँ पे लास्ट से थर्ड एलिमेंट है। तो लास्ट से थर्ड देखेंगे तो हमें नंबर मिल रहा है सेवन और लास्ट एलिमेंट भी हमें मिल रहा है सेवन, यानी कि लेटर्स के कोड उनके सामने सामने दिए गए हैं। क्लियर? बनाना कैसे हमें पूछा है क्यू, क्यू यहाँ पे सेकंड पोजीशन पे, सेकंड पोजीशन पे आ जाएगा फाइव, यानी कि ये ऑप्शन एलिमिनेट, ये ऑप्शन एलिमिनेट। अब इसमें देखेंगे कि तीसरा एलिमेंट अलग है, तो तीसरे एलिमेंट की अगर हम बात करें तो तीसरा एलिमेंट यहाँ पे बन रहा है एम, और एम के लिए अगर हम बात करें तो एम यहाँ पे आपका तीसरा एलिमेंट है, तीसरे नंबर पे आएगा थ्री, यानी कि ऑप्शन नंबर सी क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। हमें पूरा का पूरा क्वेश्चन बनाने की आवश्यकता नहीं थी। क्लियर? चलिए मूव ऑन करते हैं यहाँ पे फटाफट से अगले क्वेश्चन पर। अगले यदि मैं प्रश्न की बात करूं, in a certain code language permit is written as double V L N O G. ठीक है, चलिए फटाफट से लिखते हैं। परमिट का कोड क्या हो जाएगा, double V L N O G. और इसके बाद आपसे पूछा है किसके लिए कोड, इनर्शिया के लिए कोड पूछा है। तो लॉजिक की अगर हम बात करें तो फटाफट से देखो, ये हो जाएगा सोलह, ये हो जाएगा पाँच, ये हो जाएगा अट्ठारह, ये हो जाएगा तेरह, ये हो जाएगा नौ, ये हो जाएगा बीस। अप्रोच की अगर मैं बात करूँ तो कैसे आपको बनाना है, जब कभी भी आपको कठिनाई आए क्वेश्चन बनाने में, डायरेक्ट आपसे नहीं बनता तो आप इस अप्रोच को फॉलो करके आसानी से बना सकते हैं। यहाँ प्लेस वैल्यू की बात करें तो बाईस, यहाँ पे बाईस, यहाँ पे बारह, यहाँ पे चौदह, यहाँ पे पंद्रह और यहाँ पे सात। क्लियर? तो बीस प्लस सात की बात करें तो कितना हो रहा है, सत्ताईस हो रहा है, यानी कि हमें पता है sum of the place value of opposite letters is always twenty seven, यानी कि अपोजिट लेटर दिखाई दे रहा है। इसके बाद अगर हम बात करें यहाँ पे ई का पांच प्लस बाईस, यानी कि ई का अपोजिट लेटर we होता है, यहाँ पे भी आपको सत्ताईस बनता हुआ दिखाई दे रहा है। तेरह प्लस चौदह की बात करें तो यहाँ पे भी सत्ताईस बनता हुआ दिखाई दे रहा है और ये भी सत्ताईस बनता हुआ दिखाई दे रहा है, यानी कि अल्टरनेट अगर हम लेटर्स की बात करें तो अपोजिट लेटर्स के रूप में हमें दिए गए हैं। इसी प्रकार अगर हम बात करें यहाँ पे सोलह में छह जोड़ोगे तो क्या हो जाएगा, बाईस हो जाएगा। यहाँ पे अट्ठारह में अगर माइनस छह करोगे तो क्या हो जाएगा, बारह हो जाएगा। और यहाँ पे नौ में प्लस छह करोगे तो क्या हो जाएगा, पंद्रह हो जाएगा। यानी कि बाकी जो लेटर्स बच गए हैं उसके लिए हमारा जो लॉजिक है वो plus six minus six alternate यहाँ पे बनता हुआ दिखाई दे रहा है। पूछा किसके लिए कोड गया है, तो पूछा गया इनर्शिया के लिए। तो हमें पता है प्लेस वैल्यू आई की कितनी होती है, नाइन, नौ में छह जोड़ोगे तो कितना हो जाएगा, पंद्रह हो जाएगा। और पंद्रह प्लेस वैल्यू होती है किसकी, ओ की। क्लियर? फिर अगर हम बात करें एन की तो एन का अपोजिट लेटर क्या होता है, एम होता है। तो आंसर की अगर हम बात करें तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि हमें पूरा हल करने की जरूरत नहीं थी। अगर आपने लॉजिक क्रैक कर लिया तो आप आसानी से क्वेश्चन को बना सकते हैं। क्लियर? और ये चीजें डेवलप कैसे होती हैं, अगर किसी को लग रहा हो कि लॉजिक रटा है, ये है वो है, तो ये चीजें प्रैक्टिस से आती हैं। जब आप नंबर ऑफ क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करेंगे तो आप क्वेश्चन को देख करके ही समझ जाएंगे कि यहाँ पे किस तरीके का पैटर्न या किस तरीके का लॉजिक लग रहा है। आपको पेन तक चलाने की जरूरत नहीं होगी इवन आप क्वेश्चन को देख करके, क्योंकि आपको ये लेटर के साथ साथ नंबर भी दिखाई देगा, क्योंकि पी के साथ साथ आपको ये 16 दिखाई देगा, आई के साथ साथ 5, आर के साथ 18, एम के साथ 13, आई के साथ 9 और टी के साथ 20, यानी कि आपको ये लेटर के साथ साथ नंबर भी दिखाई देगा। क्लियर? तो आपको क्या करना है, केवल और केवल क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करनी है। अप्रोच भी मैंने बताया हुआ है कि कैसे आपको इसको रट्टा नहीं मारना है, प्लेस वैल्यू को, लॉजिक को आपको रटने की जरूरत नहीं है, केवल और केवल आपको अप्रोच को फॉलो करना है। उस अप्रोच के साथ में आपको 15 से 20 प्रश्नों की प्रैक्टिस करनी है और उसके बाद आप टेस्ट सीरीज या किसी भी प्रैक्टिस सेशन के माध्यम से लगातार आप निरंतर रूप से तैयारी करते रहेंगे, आपका बेहतर तरीके से इन टॉपिक्स पे कमांड हो जाने वाला है। और मैंने बताया कि ना सिर्फ coding decoding के पॉइंट ऑफ व्यू से, बल्कि अगर हम बात करें तो आपके एनालॉगी हो गए जो वर्ड पर लेटर या वर्ड पर बेस्ड एनालॉगी हो गया। इसके अलावा अगर मैं बात करूँ तो आपका अल्फाबेटिकल सीरीज पर बेस्ड क्वेश्चन हो गए, ठीक है, या अल्फाबेट टेस्ट पर बेस्ड क्वेश्चन जो आपके बनते हैं उनमें भी आपका बेहतर कमांड होने वाला है। चलिए बात करेंगे फटाफट से अगले पूछे गए प्रश्न की। अगेन आप यहाँ पे देख पा रहे हैं वर्ड फॉरेंसिक, और वर्ड फॉरेंसिक के लिए जो कोड दिया गया है यहाँ पे अंकों की संख्या क्या है, नंबर ऑफ लेटर्स की तुलना में कहीं ज्यादा है। हमें पता है एफ की प्लेस वैल्यू कितनी होती है, छह होती है, तो यहाँ पे हमें छह एज it is बनता हुआ दिखाई दे रहा है। जबकि अगर हम ओ की बात करें तो ओ की प्लेस वैल्यू होती है पंद्रह, तो या, या तो यहाँ पे उसका कोड एक होगा या तो उसका कोड क्या हो जाएगा, बारह हो जाएगा, ठीक है। तो अगर हम बात करें ओ की प्लेस वैल्यू की, तो ओ की प्लेस वैल्यू पंद्रह होती है, लेकिन अपोजिट लेटर इसका होता है एल, और एल की प्लेस वैल्यू होती है बारह। तो यानी कि हम कह सकते हैं या तो वॉवेल का केवल हमने क्या किया है, अपोजिट लेटर लिया है, क्योंकि ओ क्या है, एक वॉवेल है, या हम कह सकते हैं कि अल्टरनेट अपोजिट लेटर लिया जा रहा है, जिसकी जानकारी हमें आगे के क्वेश्चंस को बनाने पे यहाँ पे पता चलेगा, आगे के लेटर्स का कोड निकालने पे पता चलेगा। अगेन are की अगर हम बात करें तो आर की प्लेस वैल्यू होती है अट्ठारह, तो हमें अट्ठारह दिखाई दे रहा है। इसके बाद अगर मैं बात करूं तो ई दिखाई दे रहा है। अब ई भी यहाँ पे क्या है, एक वॉवेल है और इसका अपोजिट लेटर होता है वी, जिसकी प्लेस वैल्यू होती है बाईस, तो हमें यहाँ पे बाईस बनता हुआ दिखाई दे रहा है। इसके अगले लेटर की अगर मैं बात करूं तो एन, एन की प्लेस वैल्यू यहाँ पे हमें एज it is देखने को मिल रही है। और इसके अगले लेटर की अगर मैं बात करूं एस, अब यहां से हमें पता चलेगा कि अल्टरनेट चल रहा था या फिर वॉवेल कॉन्सोनेंट का कोई लॉजिक चल रहा था। तो एस की अगर मैं बात करूं तो एस की प्लेस वैल्यू होती है उन्नीस और यहाँ पे आपको एज it is बनता हुआ दिखाई दे रहा है। यानी कि आप ध्यान देंगे कि जहां जहां पे वॉवेल था वहीं पे हमने क्या किया, अपोजिट लेटर की प्लेस वैल्यू का इस्तेमाल किया, बाकी जहां पे कॉन्सोनेंट है उनकी प्लेस वैल्यू हम एज it is लिख रहे हैं। क्लियर। आई की बात करें तो आई की प्लेस वैल्यू होती है नौ, लेकिन इसका अपोजिट लेटर होता है आर, जिसकी प्लेस वैल्यू होती है अट्ठारह, तो यहाँ पे आपको अट्ठारह दिखाई दे रहा है। और सी की बात करें तो सी की प्लेस वैल्यू होती है तीन, जो कि आपको एज it is बनता हुआ दिखाई दे रहा है। लॉजिक की अगर हम बात करें तो लॉजिक क्या निकल करके आया कि जो आपके कॉन्सोनेंट्स हैं उनकी हम as it is place value लिख ले रहे हैं और जो आपके वॉवेल्स हैं उनके अपोजिट लेटर्स की हम लोग यहाँ पे प्लेस वैल्यू लिख ले रहे हैं।
तो अगर मैं बात करूं पूछे गए वर्ड की, ड्रोम में भी यही आपका लॉजिक फॉलो होगा। ओ की बात करें तो ओ का अपोजिट लेटर होता है यहाँ पे एल, जिसकी प्लेस वैल्यू होती है बारह। बाकी आपको सभी लेटर्स की प्लेस वैल्यू लिखा हुआ दिखाई दे रहा है, ठीक है। तो ऐसे प्रश्नों में एक अप्रोच ये कर सकते हैं कि जहां पे नंबर ऑफ लेटर्स कम हो पहले वहां से आप लॉजिक क्रैक करने का प्रयास करें, जिससे आपका समय बच सके। लॉजिक क्रैक हो गया तो दूसरे पे इंप्लीमेंट करके आप चेक कर सकते हैं। क्रॉस चेक के लिए मैं सजेस्ट नहीं करूंगा, क्योंकि अगर आप, आप Banking के एग्जाम या अगर मैं बात करूं SSC वगैरह के एग्जाम में अपीयर हो रहे हैं तो वहां पे टाइम मैनेजमेंट का एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है। तो बाद में अगर आपके पास लगता है तो आप बाकी के जो यहाँ पे गिवन वर्ड्स है उसमें आप क्रॉस वेरीफाई करने के लिए जा सकते हैं, यानी कि आप अपने आंसर को मार्क फॉर रिव्यू के तौर पे रख सकते हैं। उसके बारे में मैंने चर्चा करी कि कैसे आप मार्क फॉर रिव्यू का इस्तेमाल कर सकते हैं। एग्जाम हॉल में जाकर के आपको प्रैक्टिकल नहीं करना है, ठीक है। इन सभी बातों पर आपको पहले से ही अभ्यास करना है, अच्छे से जब प्रैक्टिस हो जाए तब आप उसको इंप्लीमेंट करेंगे एग्जाम हॉल में जाकर के। वहां पर डायरेक्टली आपको प्रैक्टिकल नहीं करना होता है। पूछे गए वर्ड की अगर हम बात करें तो पूछा हमसे किसके लिए, कैरामेल के लिए हमसे यहाँ पे पूछा गया है कोड। तो हमें पता है कि कॉन्सोनेंट्स के लिए हमें क्या करना है, प्लेस वैल्यू लिखना है और वॉवेल्स के लिए अपोजिट लेटर, यानी कि यहाँ पे ए के लिए आ जाएगा छब्बीस, यहाँ पे ए के लिए आ जाएगा छब्बीस, यानी कि ये बनेगा तीन छब्बीस अट्ठारह छब्बीस। देख लेते हैं तीन छब्बीस अट्ठारह छब्बीस यहाँ पे दिया है, तीन छब्बीस, ये वाला एलिमिनेट, ये वाला एलिमिनेट, तीन छब्बीस अट्ठारह छब्बीस। आगे की अगर हम बात करें तो यहाँ पे मिल जाएगा हमें तेरह बाईस, तो तेरह बाईस और बारह यहाँ पे अगर हम देखें तो चौदह दिया, यानी कि ऑप्शन नंबर ए भी हो जाएगा एलिमिनेट। आंसर की बात करें तो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। क्लियर। चलिए मूव ऑन करते हैं अगले प्रश्न पर। In a certain code language print is written as, ठीक है, प्रिंट का कोड यहाँ पे आपको दिया गया है three four eight two five, true का कोड दिया गया है फाइव फोर सेवन नाइन, पूछा किसके लिए गया, पूछा गया है टेन्योर के लिए। अब मैंने कहा ऐसे प्रश्न में आपको क्या करना है, सबसे पहले यह जांचना है कि जो आपका गिवन वर्ड है क्या हम उसका फॉर्मेशन ऊपर दिए गए शब्दों के लेटर्स का इस्तेमाल करके कर सकते हैं अथवा नहीं। तो अगर हम बात करें वर्ड टेन्योर की, तो टेन्योर का निर्माण हम दिए गए, यानी कि वर्ड फॉर्मेशन पर बेस्ड क्वेश्चन अगर आपका बनता है तो उसको भी आप यहाँ से सीख सकते हैं कि कैसे वर्ड को फॉर्म किया जाता है बाकी के गिवन वर्ड के लेटर्स का इस्तेमाल करके। तो टेन्योर को हम फॉर्म कर सकते हैं इन दो गिवन वर्ड के लेटर्स का यूज करके। अब इन दोनों में कॉमन की बात करें तो यहाँ पे भी आपको टी दिखाई दे रहा है, यहाँ पे भी आपको टी दिखाई दे रहा है। लास्ट एलिमेंट यहाँ पे फाइव है और फर्स्ट एलिमेंट यहाँ पे फाइव है, यानी कि लेटर्स के कोड उनके सामने सामने दिए गए हैं। बात करें ऑप्शन की, तो ऑप्शन में हमें पहले लेटर को चेक करने की जरूरत नहीं है, हम सीधे आएंगे दूसरे लेटर पर, या जिनमें सभी लेटर अलग हो वहां पे भी हम जा सकते थे। यानी कि हम दूसरे अगर एलिमेंट की बात करें तो दूसरा एलिमेंट यहाँ पे ई देखने को मिल रहा है और ई यहाँ पे लास्ट एलिमेंट है, यानी कि दूसरे नंबर पे आएगा नाइन, यानी कि ये एलिमिनेट और ये एलिमिनेट। इसके बाद इसमें अगर हम बात करें तो हम लोग चौथे एलिमेंट को चेक करेंगे, क्योंकि चौथा एलिमेंट दोनों में अलग है। चौथे एलिमेंट की अगर हम बात करें तो यू देखने को मिल रहा है और यू यहाँ पे आपका सेकंड लास्ट एलिमेंट है, यानी कि चौथे नंबर पे आपको सेवन देखने को मिलेगा। यानी कि ऑप्शन की हम बात करें तो ऑप्शन नंबर ए क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए। तो ये कुछ छोटे छोटे से स्मार्ट तरीके हैं जिनको आप इंप्लीमेंट करके स्मार्ट बन सकते हैं, सिलेक्शन ले सकते हैं, क्योंकि हार्ड वर्क तो सभी करते हैं, स्मार्ट वर्क करना आप सीखिए, ठीक है, कि कैसे आप स्मार्टली क्वेश्चंस को टैकल करके सिलेक्शन ले सकते हैं। बात करते हैं यहाँ पे अगले पूछे गए प्रश्न की। अगले यदि मैं प्रश्न की बात करूं तो बोला है consume is written as. Again आप यहाँ पे देख पा रहे हैं कि आपको सेल्फ कोडिंग पर बेस्ड क्वेश्चन देखने को मिल रहा है, यानी कि जितने एलिमेंट यहाँ है उतने ही एलिमेंट यहाँ है, केवल चेंज आपको इनके सीक्वेंस में देखने को मिल रहा है। इसके सीक्वेंस की अगर हम बात करें तो अगेन आप देख सकते हैं three, five, thirteen, fourteen, fifteen, nineteen और 21। क्लियर। मैंने केवल और केवल क्या किया है, प्लेस वैल्यू लिखा इन लेटर्स की, और ये प्लेस वैल्यू के आधार पर आप देख सकते हैं कि ये किस ऑर्डर में है, असेंडिंग ऑर्डर में है, या इसको आप बोल सकते हैं ये अल्फाबेटिकल ऑर्डर में है। क्लियर। पूछा किसके लिए गया है, तो पूछा गया आपसे इंग्लिश के लिए, और मैंने कहा फिर से आप इसको अरेंज नहीं करेंगे, आप सीधे ऑप्शन पे मूव ऑन कर जाएंगे। यहाँ पे देखेंगे पाँच सात आठ चौदह बारह आ गया, एलिमिनेट। पाँच सात आठ नौ बारह चौदह उन्नीस, यानी कि यही क्या हो जाएगा आपका आंसर हो जाएगा। बाकी के ऑप्शंस को आपको चेक करने की जरूरत नहीं है। यानी कि पाँच के बाद सात मिला, फिर आठ मिला, फिर नौ मिला, फिर बारह मिला, फिर चौदह मिला, फिर उन्नीस मिल गया, यानी कि इंक्रीजिंग ऑर्डर में आपको प्रॉपर देखने को मिल रहा है। क्लियर। तो इस तरीके से आप अपना समय बचा सकते हैं। बाकी के ऑप्शंस को देख लीजिए कि क्यों एलिमिनेट हो रहे हैं। आठ के बाद यहाँ पे सात आ गया है और आठ के बाद यहाँ पे भी क्या आ गया है, सात आ गया, इसलिए ये दोनों ऑप्शन भी क्या हो जाते हैं आपके एलिमिनेट हो जाते हैं। क्लियर। चलिए अगले अगर हम प्रश्न की बात करें जो कि आपको सेशन के स्टार्टिंग में स्क्रीन पे भी देखने को मिला और SSC chsl के एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है। समझिए यानी कि एग्जाम का लेवल कहां तक जा चुका है और इस प्रश्न को किस प्रकार के अध्ययन से हम बना पाएंगे, किस प्रकार की हमारी प्रैक्टिस होगी तब हम बना पाएंगे, तो इसको हम यहाँ पे समझने का प्रयास करेंगे। अगर हम वर्ड रोहन की बात करें, R O H A N, clear, तो आर की प्लेस वैल्यू अट्ठारह, ओ की पंद्रह, एच की आठ, ए की एक और एन की चौदह, ये होगी क्या लेटर की प्लेस वैल्यू। अब यहाँ पे जो हम अप्रोच रखते हैं, अगर यहाँ पे क्या होते इवन नंबर ऑफ लेटर्स होते तो हम फर्स्ट हाफ को अलग ऐड करके देखते कि क्या थर्टी वन आ रहा है, सेकंड हम हाफ, हाफ के प्लेस वैल्यू को अलग ऐड करके देखते कि क्या थर्टी सिक्स आ रहा है, या हम sum of the digits of place value add करके देखते हैं। यहाँ पे अगर सम ऑफ द डिजिट्स की बात करें तो आठ एक नौ इसको बना लेते, पाँच एक छः इसको बना लेते और ये हो जाता आठ, तो आठ छः चौदह और नौ की बात करें तो इस प्रकार से भी हम जोड़ करके देखते। लेकिन यहाँ पे जो आपको लॉजिक लगता हुआ दिखाई दे रहा है, अगर आपको थोड़ा सा स्क्वायर और क्यूब्स पर कमांड है, क्योंकि हर एक लेक्चर में स्टार्टिंग से ही मैं बोलता रहा हूँ कि कम से कम थर्टी तक के आपको स्क्वायर्स बिल्कुल रटे हुए होने चाहिए, आपके बिल्कुल टंग पे होने चाहिए, ट्वेंटी तक के क्यूब्स आपको बिल्कुल रटे हुए होने चाहिए। और आप में से जितने भी विद्यार्थी सेशन को देख रहे हैं, सबसे पहले तो ये बताइए कितने ऐसे छात्र हैं जिनको थर्टी तक के क्यूब्स, सॉरी, ट्वेंटी तक के क्यूब्स और थर्टी, थर्टी तक के स्क्वायर्स बिल्कुल टंग पे याद हैं। इसके अलावा मैंने आपको बताया था कि चालीस से लेकर के साठ तक के नंबर्स का स्क्वायर कैसे निकालना है, नब्बे से लेकर के एक सौ दस तक के नंबर्स का स्क्वायर कैसे निकालना है, फिर से इसको हम लोग यहाँ पे रिकॉल करेंगे।
सीख लो, 40 से लेकर के 60 तक के नंबर्स का अगर हमें स्क्वायर निकालना है orally without using copy and pen, तो हमें क्या करना होता है, इनकी मिड वैल्यू की अगर मैं बात करूं तो 40 से 60 की जो बीच की मिड वैल्यू है वो क्या है, 50। तो हमें क्या करना है, यहाँ पे मिड वैल्यू पे फोकस करना है। 40 से 60 तक के नंबर्स का स्क्वायर। अभी मैं आपको फटाक से विद इन 5 मिनट्स 40 नंबर्स के स्क्वायर याद कराने वाला हूं। देखो 40 से 60 का मिड वैल्यू क्या हो गया, 50, इसका आधा कर लेना, आधा की बात करें तो कितना होता है 25, या फिर आप 50 के स्क्वायर की बात करोगे तो कितना होता है 2500, यानी कि जो भी आंसर आएगा वो 4 डिजिट में आएगा, ठीक है, नॉट मोर देन 4। अब अगर हम बात करें यहाँ पे हमें निकालना है, मान लेते हैं 50 से ऊपर के नंबर का स्क्वायर, मान लेते हैं हमें निकालना है 51 का स्क्वायर, मान लेते हैं हमें निकालना है 53 का स्क्वायर, मान लेते हैं हमें निकालना है 57 का स्क्वायर, और इसी प्रकार हम चर्चा करेंगे। मान लेते हैं हमें निकालना है 43 का, 47 का और 48 का, ठीक है। तो जब हम बात करेंगे 50 से ऊपर वाले नंबर्स के स्क्वायर की, तो 50 से ऊपर अगर हम 51 की बात करें तो कितना ज़्यादा है, 50 से एक ज़्यादा है, तो 25 में क्या कर देना है, एक जोड़ देना है, कितना हो जाएगा 26, और एक के स्क्वायर की बात करें तो हो जाता है 0 1। तिरपन के स्क्वायर की बात करना है तो 50 से कितना ज़्यादा है, 3 ज़्यादा है, तो 25 में 3 जोड़ देना है, कितना हो जाएगा 28, और 3 के स्क्वायर की बात करें तो 0 9। सत्तावन के स्क्वायर की बात करें तो कितना हो, कितना ज़्यादा है, 7 ज़्यादा है, 25 में 7 जोड़ देना, कितना हो जाएगा 32, और 7 के स्क्वायर की बात करें तो कितना हो जाएगा 49। क्लियर। इसी प्रकार अगर मैं बात करूं 43 का हमें निकालना है तो 43 50 से कितना कम है, 7 कम है, तो 25 में से 7 घटाओगे तो कितना हो जाएगा 18, और 7 के स्क्वायर की बात करें तो कितना हो जाएगा 49। 47 की बात करें तो 50 से कितना कम है, 3 कम है, तो 25 में से 3 घटा देना तो कितना हो जाएगा 22, और 3 के स्क्वायर की बात करें तो 9। क्लियर। तो इस प्रकार से आप ओरली निकाल सकते हैं। अगर ये तरीका आपको पता होता तो आप इस नंबर को आसानी से जज कर पाते कि ये किसका स्क्वायर है, 56 का स्क्वायर है, यानी कि 50 में 6 जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा 56, तो 25 और 6 कितना हो जाता है 31, और 6 का स्क्वायर 36, यानी कि 31 36 क्या है, 56 का स्क्वायर है। यानी कि हम शब्द रोहन के जो प्लेस वैल्यू है, लेटर्स के जो प्लेस वैल्यू है, उससे क्या हम 56 बना पा रहे हैं। अगर 56 आएगा तो ऑब्वियस सी बात है 56 का क्या है, स्क्वायर है। तो इनकी प्लेस वैल्यू की बात करें तो 18 और 15 हो गया आपका 33, 8 41, 41 और 14 की अगर हम बात करें तो 55 1 56, यानी कि यहाँ पे आपको 56 बनता हुआ दिखाई दे रहा है। तो sum of the place value कर लेना है और जो हमें यहाँ पे वैल्यू मिल रही है उसी का स्क्वायर कर देना है। अब इस क्वेश्चन के लिए आप यहाँ पे अगेन 43 56 को देखने नहीं जाओगे, हालांकि मैं बता रहा हूं कि अगर 40 से 60 के ऊपर की वैल्यू है तो उसको भी आप कैसे निकाल सकते हैं सेम अप्रोच को फॉलो करके, ठीक है। 43 56 की अगर मैं बात करूं तो ये 50 में 16 जोड़ोगे यानी कि 66 का क्या है, स्क्वायर है। कैसे निकालोगे, 66 का अगर हमें इसी अप्रोच को फॉलो करके स्क्वायर निकालना तो 25 में क्या जोड़ दोगे, 16 जोड़ दोगे, 25 प्लस 16 कितना हो जाएगा, 41 हो जाएगा, और 16 का स्क्वायर कितना होता है 256। लेकिन मैंने कहा जब तक हम 100 का स्क्वायर नहीं करेंगे जो डिजिट्स है हमारी वो 4 ही रहने वाली है, 4 से 5 नहीं होगी। इवन आप 99 का भी स्क्वायर करके देख सकते हैं, 99 का स्क्वायर कितना होता है 9801। क्लियर, 9801। ये भी कैसे निकालें इसको भी हम चर्चा करेंगे। तो हमें पता है यहाँ पे ये वाला जो दो है ये क्या हो जाएगा, कैरी जुड़ जाएगा, यानी कि ये जो नंबर बनेगा ये बनेगा 4356। क्लियर। तो यानी कि अगर हम बात करें वर्ड श्याम के लेटर्स की प्लेस वैल्यू का जब हम सम करेंगे तो इनका सम हमें मिलेगा कितना, 66। पूछा किसके लिए? पूछा है राम के लिए। तो राम की प्लेस वैल्यू की अगर हम बात करें, आर की प्लेस वैल्यू होगी 18, ए की प्लेस वैल्यू हो गई 1 और एम की प्लेस वैल्यू हो गई 13। 18 13 की अगर हम बात करें तो 31 एक जोड़ दोगे तो 32 और 32 का स्क्वायर कितना होता है 1024, यानी कि आंसर क्या हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अब सोचिए कि कहां तक आपका लेवल बढ़ चुका है और किस तरीके से आपको तैयार रहना है, कंपटीशन का लेवल क्या हो चुका है और कितनी निरंतरता और अभ्यास की आपको आवश्यकता है, इसका अंदाजा आप यहीं से लगा सकते हैं। क्लियर। चलिए फिलहाल बात कर लेते हैं यहाँ पे 90 से 110 के बीच के नंबर्स का अगर हम स्क्वायर ज्ञात करना होता है तो क्या करेंगे हम लोग, मान लेते हैं हमें निकालना है 97 का स्क्वायर, मान लेते हैं हमें निकालना है 93 का, मान लेते हैं हमें निकालना है 94 का। तो जब हम 97 की बात करेंगे तो 100 से कितना कम है, 100 से 3 कम है, तो 97 में से 3 घटा देना है तो वैल्यू बन जाएगी 94 और 3 का स्क्वायर होता है 09। मान लेते हैं हमें निकालना है किसका, 94 का, तो 100 से कितना कम है, 6 कम है, तो 94 में से 6 घटा दोगे तो 88 आ जाएगा और 6 का स्क्वायर होता है 36। क्लियर। सेम अप्रोच को हम लोग 100 से ऊपर वाले नंबर के लिए भी फॉलो करेंगे। मान लेते हैं हमें निकालना है 102 का स्क्वायर, तो 100 से कितना ज्यादा है, 2 ज्यादा है, तो 2 जोड़ देंगे 104 और 2 का स्क्वायर होता है 04। क्लियर। अब मान लेते हैं हमें निकालना है 112 का स्क्वायर, तो कितना ज्यादा है 12, तो इसमें जोड़ देंगे 12, यानी कि कितना हो जाएगा 124 और 12 का स्क्वायर होता है 144, तो ये वाला जो एक है ना आपका ये हो जाएगा कैरी, यानी कि आंसर की अगर हम बात करें तो 1 2 5 44। क्लियर। तो ये सब जब आप प्रैक्टिस करेंगे तो नंबर्स को देख करके आपके दिमाग में तुरंत से घंटी बज जाएगी कि यहाँ पे लॉजिक क्या लग रहा है या ये किसी नंबर का परफेक्ट स्क्वायर है या फिर नहीं है। ठीक है, चलिए हो सकता है कि नंबर का स्क्वायर करने के बाद वहां पे नंबर ऑफ लेटर्स को जोड़ दिया जाए, हो सकता है नंबर ऑफ लेटर्स को माइनस कर दिया जाए, हो सकता है वॉवेल्स को जोड़ दिया जाए, हो सकता है कॉन्सोनेंट्स को जोड़ दिया जाए। तो वेरियस तरीके से क्वेश्चन बनते हैं, सभी लॉजिक्स आपके दिमाग में बिल्कुल फीड हो जाने वाले हैं यदि आप निरंतर रूप से क्या करते हैं, क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करते हैं। आप अगर हम बात करें टेस्ट सीरीज या मॉक्स आप अटेम्प्ट करते हैं तो बिल्कुल ये सारे के सारे कॉन्सेप्ट्स लॉजिक्स आपके दिमाग में बिल्कुल फीड हो जाने वाले हैं। और ना केवल आपको reasoning में, मैथमेटिक्स में भी आपको कैलकुलेशन में ये सभी बातें काफी हेल्प करने वाली हैं। क्लियर। चलिए मूव ऑन करते हैं यहाँ पे फटाफट से अगले प्रश्न पर। अगले यदि मैं प्रश्न की बात करूं तो बोला in certain code language arrow is written as F double O S E, यानी कि यहाँ पे डबल टाइम्स आपको आर दिखाई दे रहा है, यहाँ पे डबल टाइम्स आपको ओ दिखाई दे रहा है। आर की प्लेस वैल्यू की अगर हम बात करें तो आर की प्लेस वैल्यू होती है 18, ओ की प्लेस वैल्यू होती है 15 यानी कि माइनस तीन, लेकिन एफ की प्लेस वैल्यू होती है 6 और 6 से यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है ए यानी कि 1। क्लियर। दूसरे अगर हम लॉजिक की बात करें तो यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है जर्म, And germ is written as T H O R, ठीक है। और पूछा किसके लिए? मोवर के लिए। करना क्या है, सबसे पहले हमें यह जांचना है कि क्या जो वर्ड हमें गिवन है वो दोनों गिवन वर्ड के लेटर्स का यूज करके बनाया जा सकता है या नहीं बनाया जा सकता है। तो यहाँ पे आप देखेंगे एम भी है, यहाँ पे एम मिल गया, ओ भी है, डब्ल्यू भी है, ई भी है, आर भी है। अब इन दोनों में हम कॉमन एलिमेंट की बात करें तो इन दोनों में कॉमन एलिमेंट आपको ई दिखाई दे रहा है, या सॉरी are दिखाई दे रहा है, यहाँ पे आर है, यहाँ पे आर है, तो यहाँ आर आपका थर्ड एलिमेंट है, थर्ड नंबर पे आपको ओ दिखाई दे रहा है। यहाँ पे आपका आर सेकंड और थर्ड एलिमेंट है, तो यहाँ सेकंड और थर्ड नंबर पे आपको ओ दिखाई दे रहा है, यानी कि लेटर्स के कोड सामने सामने दिए गए हैं। क्लियर। अब अगर मैं बात करूं पूछे गए शब्द के कोड के लिए, तो यहाँ पे एम सबसे पहले तो देखेंगे पहला एलिमेंट एम आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा है जब में लास्ट एलिमेंट, और लास्ट एलिमेंट दिखाई दे रहा है आर, यानी कि पहला एलिमेंट आपका हो जाएगा आर, दो ऑप्शन हो गए आपके एलिमिनेट। ओ की अगर मैं बात करूं तो एरो में आपको ओ दिखाई दे रहा है चौथा एलिमेंट, और चौथे जगह पे आपको दिखाई दे रहा है एस, यानी कि आंसर की बात करें तो आंसर क्या हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। तो स्मार्ट तरीका, क्वेश्चन की प्रैक्टिस नहीं है, आप अप्रोच नहीं जानते हैं तो आप ऐसे क्वेश्चंस में केवल और केवल लॉजिक ही लगाते रह जाएंगे और आपको लॉजिक मिलने वाला नहीं है। तो कैसे स्मार्टली क्वेश्चंस को बनाना है, इन सभी तरीकों को हमें सीखना है, कंटिन्यूटी बना करके रखना है और क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करते रहना है। चलिए बात करते हैं फटाफट से अगले पूछे गए प्रश्न की। अगले यदि मैं क्वेश्चन की बात करूं, F E V E R I S H, feverish, ठीक है। और कोड की अगर हम बात करें तो बोला है यहाँ पे कितना, 29। वेरियस लॉजिक्स हैं, लेकिन सबसे पहला जो मैंने आपको अप्रोच बताया है इस प्रकार की कोडिंग, यानी कि न्यूमेरिकल कोडिंग में जब इस प्रकार के नंबर दिखाई दें तो वेरियस लॉजिक कौन कौन से थे, sum of the place value, फिर क्या था sum of the digits of place value, फिर आपका था sum of the digits of place value either as whole और इन यूनिट डिजिट, ठीक है, उसको यूनिट डिजिट में कन्वर्ट करके कैसे हमें जोड़ना है। तो हर एक प्रकार के लॉजिक की मैंने चर्चा करी। फिर नंबर ऑफ लेटर्स था, नंबर ऑफ लेटर्स के ऊपर बेस्ड कैसे कैसे आपके लॉजिक्स लग सकते हैं। तो पहला जो हमने बताया अप्रोच जो हमें फॉलो करने की जरूरत है उसको यहाँ पे हम लोग फटाफट से चेक करेंगे। छः हो गया, पाँच हो गया, बाईस हो गया, पाँच हो गया, अट्ठारह हो गया, नौ हो गया, उन्नीस हो गया और आठ हो गया। क्लियर, सबको जोड़ देना है। छः पाँच हो गया ग्यारह, ग्यारह और बाईस हो गया तैंतीस, तैंतीस पाँच हो गया आपका अड़तीस, अड़तीस और दस अड़तालीस और आठ की अगर हम बात करें तो छप्पन, छप्पन और नौ की बात करें तो पैंसठ, पैंसठ और बीस की बात करें तो हो जाएगा आपका पैंसठ और दस पचहत्तर, दस पचासी और सात की बात करें तो हो जाएगा आपका बानवे, यानी कि नाइन्टी टू। और यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है ट्वेंटी नाइन, यानी कि अगर हम बात करें sum of the place value of letters और उनके जो आ, हमें सम के रूप में डिजिट्स मिल रहा है उसका हम क्या कर दें, ऑर्डर रिवर्स कर दें तो हमें मिल जाएगा यहाँ पे 29। लेकिन क्या ऐसा होता हुआ अगले में हमें दिखाई दे रहा है, इसको हमें यहाँ पे जांचने की आवश्यकता है। क्लियर, क्योंकि यहाँ पे हो सकता है sum of the digits of place value, मतलब कि यहाँ पे हो जाएगा छः, ये हो जाएगा पाँच, ये हो जाएगा चार, ये हो जाएगा पाँच, ये हो जाएगा नौ, ये हो जाएगा नौ और ये हो जाएगा दस भी हो सकता है। आइदर एज होल की बात करें तो, और एक भी हो सकता है, और इन यूनिट डिजिट की बात करें तो, ठीक है।
तो यहाँ पे अलग अलग लॉजिक्स हो सकते हैं, इसलिए अगले वाले को हम यहाँ पे क्या करेंगे, चेक करेंगे। प्लेस वैल्यू की बात करें तो कितना हो जाएगा, तीन, पंद्रह, इक्कीस, चौदह, उन्नीस, पाँच और बारह। सबके सम की बात करें तो पंद्रह, तीन, अट्ठारह, अट्ठारह और इक्कीस की बात करें तो thirty nine, thirty nine plus fourteen की अगर हम बात करें तो हो जाएगा तिरालीस, दस, तिरपन, तिरपन और बीस की बात करें तो तिहत्तर और चार की बात करें तो सतहत्तर और दो की अगर हम बात करें तो seventy nine, eighty nine, eighty nine यहाँ पे आपको बनता हुआ दिखाई दे रहा है। और यहाँ पे आप देखेंगे कि 98 लिखा हुआ आपको दिखाई दे रहा है। It means हमने क्या करना था, sum of the place value of letters और उनके जो हमें नंबर मिल रहे हैं उनके डिजिट्स का ऑर्डर रिवर्स कर देना था। तो यहाँ पे बन जाएगा 89 का 98, यहाँ पे 92 का बन गया कितना, 29। पूछा किसके लिए है, तो पूछा हमसे म्यूटेटेड के लिए, ठीक है। तो यहाँ पे फटाफट से लिखेंगे प्लेस वैल्यू, ये हो जाएगा तेरह, ये हो जाएगा इक्कीस, ये हो जाएगा बीस, ये हो जाएगा एक, ये हो जाएगा बीस, ये हो जाएगा पाँच और ये हो जाएगा चार। आपको लिखने की जरूरत नहीं, प्लेस वैल्यू याद है तो आप डायरेक्ट यहाँ पे ऐड कर सकते थे, बीस बीस चालीस बीस साठ एक इकसठ। और इसके बाद अगर हम बात करें तो तेरह हो जाएगा आपका सेवेंटी फोर, फिर ये हो जाएगा सेवेंटी फाइव, फिर ये हो जाएगा सेवेंटी नाइन और चार एट्टी फोर, तो हो जाएगा कितना फोर्टी एट, ठीक है। तो चाहे नंबर लिख करके अगर आपको याद है तो आप डायरेक्टली इसको जोड़ करके देख सकते हैं। क्लियर। चलिए बात करेंगे अगले प्रश्न की। नेमली, नेमली का कोड दिया कितना 74, उसके बाद मैनेज का कोड दिया 45। अप्रोच, अप्रोच क्या होना चाहिए, पहले छोटे वाले जहां पे संख्या है उससे हम यहाँ पे बना करके देखते हैं। मैनेज की बात करें तो कितना हो जाएगा तेरह एक चौदह एक सात पाँच, ये होगा इसकी प्लेस वैल्यू। सबको सम करके देखते हैं, तेरह प्लस चौदह करेंगे सत्ताईस, सत्ताईस सात की बात करेंगे चौंतीस, चौंतीस और सात की बात करेंगे तो थर्टी नाइन, तो ये हो गया थर्टी नाइन। अब थर्टी नाइन से हम यहाँ पे फोर्टी फाइव कैसे बना सकते हैं, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं नंबर ऑफ लेटर्स कितने हैं, छः प्लस नंबर ऑफ लेटर्स बन गया कितना फोर्टी फाइव। क्या सेम लॉजिक यहाँ पे लगता हुआ दिखाई दे रहा, फटाफट से चेक करेंगे। चौदह और तेरह की बात करें सत्ताईस, सत्ताईस पाँच बत्तीस और बीस बावन, बावन और बारह की बात करें तो कितना हो जाएगा चौंसठ, चौंसठ और यहाँ पे बात करें छः की तो कितना हो जाएगा सत्तर। लेकिन यहाँ पे नंबर ऑफ लेटर्स से बनता हुआ दिखाई नहीं दे रहा, फटाफट से एक बार जोड़ लेते हैं। चौदह और एक पंद्रह, पंद्रह और तेरह की बात करें तो अट्ठाईस, अट्ठाईस पाँच की बात करें तो तैंतीस, तैंतीस और दो पैंतीस, दस पैंतालीस और पाँच पचास और बीस सत्तर। लेकिन यहाँ पे बनता हुआ दिखाई दे रहा है चौहत्तर, यानी कि नंबर ऑफ लेटर्स की अगर हम बात करें, यहाँ पे कुछ मिस्टेक है, देख लेते हैं फटाफट से। तेरह और चौदह हो गया सत्ताईस, सत्ताईस और दो हो गया उनतीस, उनतीस और पाँच हो गया आपका चौंतीस, चौंतीस और सात हो गया आपका फोर्टी वन। सॉरी यहाँ पे थर्टी नाइन नहीं था, फोर्टी वन था प्लस फोर, ध्यान दीजिए फोर्टी वन प्लस फोर और यहाँ पे सेवेंटी आया प्लस फोर कर दे रहे हैं, यानी कि हमें नंबर ऑफ लेटर से कोई लेना देना नहीं। हमने क्या किया, सम ऑफ प्लेस वैल्यू किया प्लस फोर किया, यहाँ पे भी सम ऑफ प्लेस वैल्यू किया प्लस फोर किया। पूछा किसके लिए गया है, पूछा है मुशर के लिए, यानी कि यहाँ पे भी हमें क्या कर देना, sum of place value plus four, उस ऑप्शन के साथ हम जाएंगे।
तो यहाँ पे अगर मैं बात करूँ तो 19 और 21 हो गया आपका 40, 40 और 18 हो गया आपका अट्ठावन, अट्ठावन और 5 की अगर हम बात करें तो हो गया आपका तिरसठ, और 8 की बात करें तो इकहत्तर, और 3 की बात करें तो चौहत्तर, दस, चौरासी, प्लस चार कर देंगे तो हो जाएगा अट्ठासी, यानी कि ऑप्शन नंबर बी क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। इसको आप क्या कर सकते हैं, अगर प्लेस वैल्यू याद है तो ठीक है, अदरवाइज आप इस प्रकार से लिख करके यहाँ पे ऐड करेंगे, ठीक है, आठ, पाँच और अट्ठारह। तो कोशिश ये करिए कि थोड़ा सा अपने आप को मतलब कि आप क्या करेंगे यहाँ पे बिना पेन का यूज करें प्रैक्टिस करेंगे कि इनका हम प्लेस वैल्यू का सम करें, प्लेस वैल्यू क्या है इसके ऊपर हम प्रैक्टिस करें, जिससे कि एग्जाम हॉल में जाकर के हम डायरेक्टली कैलकुलेट कर पाएँ या डायरेक्टली क्वेश्चंस को बना पाएँ। क्लियर। चलिए अगले दिन में प्रश्न की बात करूं तो बोला है in certain code language clarity is written as 176। फटाफट से यहाँ पे बात करेंगे हम लोग प्लेस वैल्यू की। प्लेस वैल्यू की बात करें तो हो जाएगा तीन, बारह, एक, अट्ठारह, नौ, बीस और पच्चीस। क्लियर। तो बारह तीन हो गया पंद्रह, पंद्रह और पच्चीस हो गया चालीस, चालीस बीस हो गया साठ, साठ बीस हो गया अस्सी, अस्सी और सात हो गया सत्तासी, एक अट्ठासी, यानी कि अट्ठासी आया। अट्ठासी का अगर हम डबल करेंगे तो वैल्यू कितनी मिल जाएगी हमें 176, यानी कि हमने क्या किया, sum of place value of letters और उसका हमने कर दिया जस्ट डबल। पूछा किसके लिए गया है, तो पूछा हमसे फ्रोजन के लिए, तो हमें क्या करना है, यहाँ पे फटाफट से प्लेस वैल्यू का सम करना और उसका डबल कर देना है। तो यहाँ पे अगर हम बात करें तो ये हो जाएगा आपका छः, ये हो जाएगा अट्ठारह, ये हो जाएगा पंद्रह, ये हो जाएगा छब्बीस, पाँच और चौदह। क्लियर। तो यहाँ पे अगर हम बात करें तो इसको हम पच्चीस ले सकते हैं, पच्चीस और पंद्रह हो जाएगा चालीस, चालीस और बीस हो जाएगा यहाँ पे साठ, साठ और चार हो जाएगा चौंसठ, चौंसठ और छः हो जाएगा यहाँ पे सत्तर और चौदह चौरासी, चौरासी का डबल हम करेंगे तो मिल जाएगा हमें वन सिक्सटी एट। कैलकुलेशन मैं थोड़ा अलग तरीके से कर रहा हूँ तो आपको कंफ्यूज नहीं होना है। जहाँ पे जैसे मैंने इसको क्या किया, मैंने इसको लिया पच्चीस प्लस पंद्रह, तो इसका एक वाला मैं यहाँ पे कैरी ले आया, तो ये हो गए थे चालीस। फिर इसको मैंने बीस कंसीडर किया, यानी कि एक तो इसका कैरी ले आए थे तो उन्नीस बन चुका था, तो मैंने इसको बीस कंसीडर किया, यानी कि एक मैंने यहाँ से कम कर दिया। तो ये अपना अपना तरीका है, प्रैक्टिस से आ जाता है, ठीक है ना। चलिए बात करते हैं अगले प्रश्न की। अगले दिन प्रश्न की बात करूं तो चाइनीज कोडिंग पर बेस्ड क्वेश्चन दिखाई दे रहा है। मैंने कहा ऐसे प्रश्न में सीधे हम आएंगे प्रश्न के ऊपर कि प्रश्न में हमसे कोड किसके लिए पूछा गया, तो कोड पूछा गया हमसे शी के लिए। अब शी कहाँ में दिखाई दे रहा है तो फटाफट से देखते हैं। शी वॉज वर्किंग एक तो यहाँ पे मिल गया, एंड शी इज क्यूरियस एक शी हमें यहाँ पे देखने को मिल गया। इन दोनों में क्या कोई और एलिमेंट कॉमन है, तो एक तो शी यहाँ मिल गया, एक तो शी यहाँ मिल गया, बाकी के दो एलिमेंट यहाँ पे हमें अलग देखने को मिल रहे हैं, जैसे कि इज और क्यूरियस आप देख सकते हैं। क्लियर। अब इन दोनों की अगर हम बात करें तो इन दोनों का जो कोड होगा वहां पे एक ही संख्या क्या होगी, कॉमन होगी। शी इज क्यूरियस के लिए कोड है नाइन एट सेवन और she was working के लिए कोड है फाइव नाइन टू। इन दोनों में एक ही एलिमेंट कॉमन है, कौन सा, नाइन, यानी कि शी के लिए कोड क्या हो जाएगा नाइन। विद इन सेकंड्स आप इसको आंसर मार्क कर सकते थे। क्लियर। चलिए अगले दिन मैं क्वेश्चन की बात करूं तो again in a certain code language rumour is written as three four eight two four three, true is written as one three four six, then how will trimmer be written in that language. ठीक है, तो यहाँ पे आप देखेंगे ये जो गिवन वर्ड है ये इन्हीं लेटर्स को यूज करके बनाया जा सकता है। तो हमें क्या करने की आवश्यकता थी, हमें यहाँ पे देखना था कॉमन एलिमेंट। यहाँ पे आर आपका लास्ट एलिमेंट है, लास्ट में आपको मिल रहा है थ्री, आर आपका यहाँ सेकंड एलिमेंट है, यहाँ पे सेकंड पे मिल रहा है आपको थ्री। करना क्या है यहाँ पे, पहले एलिमेंट की अगर हम बात करें, पहले एलिमेंट की अगर हम बात करें तो यहाँ पे पहले एलिमेंट में आपको टी दिखाई दे रहा है। टी की अगर हम बात करें तो टी यहाँ पे पहला एलिमेंट है, तो पहले पे आपको दिखाई दे रहा है वन, जो कि दो ऑप्शन में है, ये एलिमिनेट, ये एलिमिनेट। अगले की अगर मैं बात करूं तो अगला एलिमेंट आपको आर दिखाई दे रहा है, दोनों में थ्री दिखाई दे रहा है, फिर दोनों में सिक्स दिखाई दे रहा है। हम बात करें यहाँ पे चौथे एलिमेंट की, जो कि क्या है, एम है। एम यहाँ पे तीसरा एलिमेंट है, तीसरे नंबर पे टू दिखाई दे रहा है, यानी कि चौथे नंबर पे यहाँ पे टू वाला क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। यानी कि ऑप्शन नंबर अगर हम बात करें ए क्या हो जाएगा आपका, राइट आंसर हो जाएगा पूछे गए, सॉरी एम आपका यहाँ पे तीसरा एलिमेंट है, तीसरे नंबर पे आपको एट दिखाई दे रहा है, तो आपको चौथे नंबर पे एट वाला जो है वो राइट आंसर हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन नंबर डी क्या हो जाएगा आपका, राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, यहाँ पे तीसरे नंबर पे एम था, तीसरे नंबर पे यहाँ पे एट दिखाई दिया, यहाँ पे चौथे नंबर पे एम है, यानी कि चौथे नंबर पे आपको एट दिखाई दे रहा है। क्लियर। अगले दिन प्रश्न की बात करूं तो मैंने बताया कि जब हम बात करेंगे सब्स्टिट्यूशनल कोडिंग की तो हम सीधे मूव ऑन करेंगे कहाँ पे, लास्ट वर्ड पे, ला, लास्ट सेंटेंस पे। लास्ट सेंटेंस की अगर मैं बात करूं तो पूछा है so what is a group of people called, लोगों के समूह को क्या कहते हैं। तो हमें पता है लोगों के जो समूह होते हैं उनको हम लोग क्राउड बोलते हैं, लेकिन यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो आपको देखने को मिल रहा है मॉब। तो मॉब का मतलब क्या होता है, एग्रेसिव क्राउड। ठीक है, मॉब का जो एक्चुअल मीनिंग है वो क्या होता है, एग्रेसिव क्राउड। तो अगर हम बात करें उग्र भीड़, तो यहां पे अगर मैं बात करूं, पूछा जा रहा है so what is a group of people called, लोगों के समूह को क्या बोलते हैं। तो यहाँ पे अगर हम बात करें रेफरी is called mob, और मॉब is called की अगर हम बात करें तो क्या बोला जा रहा है यहाँ पे, मॉब is called stadium, यानी कि आंसर की अगर हम बात करें तो आंसर क्या हो जाएगा आपका, स्टेडियम हो जाएगा। यानी कि लोगों के समूह को क्या बोला जा रहा है, स्टेडियम बोला जा रहा है, और पूछा जा रहा है लोगों के समूह को क्या कहा जाता है, तो आंसर की हम बात करें तो क्या हो जाएगा, स्टेडियम। क्लियर। चलिए मूव ऑन करेंगे अगले प्रश्न पर। RRB ntpc CBT two के एग्जाम में पूछा गया प्रश्न है। प्रश्न की अगर हम बात करें तो म्यूजिक का कोड दिया गया है, कॉन्सेप्ट का कोड दिया गया है, पूछा गया है सिंगिंग के लिए। तो यहाँ पे अगर हम लॉजिक की बात करें तो तेरह से हो जा रहा है बारह, इक्कीस से हो जा रहा है बीस, उन्नीस से हो जा रहा है बीस, नौ से हो जा रहा है दस और तीन से हो जा रहा है चार। समझिए म्यूजिक, यहाँ पे एम में हम क्या कर रहे हैं, प्लस वन, यहाँ पे हम क्या कर रहे हैं, प्लस वन।
सॉरी इन दोनों में हम कर रहे हैं माइनस वन। देखिए तेरह से हो जा रहा है ये बारह, यानी कि माइनस वन, यहाँ पे इक्कीस से हो जा रहा है बीस, माइनस वन, यहाँ पे हम कर रहे हैं प्लस वन, यहाँ पे हम कर रहे हैं प्लस वन, यहाँ पे हम कर रहे हैं प्लस वन। यानी कि अगर ये आपका पांच लेटर का वर्ड है तो स्टार्टिंग के दो में हम कर रहे हैं माइनस वन, बाकी के तीन में हम कर रहे हैं यहाँ पे प्लस वन। अगले वर्ड की अगर हम बात करें तो अगला वर्ड आपका कितने लेटर्स का है, सात लेटर्स का है। तो हम यहाँ पे देखेंगे कि क्या लॉजिक लग रहा है। तो पहले में आपको लगता हुआ दिखाई दे रहा है माइनस वन, दूसरे में लगता हुआ दिखाई दे रहा है माइनस वन, तीसरे में लगता हुआ दिखाई दे रहा है माइनस वन, चौथे, पांचवें, छठवें और सातवें में आपको सब में दिखाई दे रहा है प्लस वन। यानी कि पूछा किसके लिए गया, पूछा है सिंगिंग के लिए। यहाँ पे भी नंबर ऑफ लेटर्स कितने हैं, सात, यानी कि शुरू के तीन में क्या लगेगा माइनस वन, तो उन्नीस से माइनस वन करोगे तो हो जाएगा अट्ठारह, नौ से माइनस वन करोगे तो हो जाएगा आठ, और चौदह से माइनस वन करोगे तो हो जाएगा तेरह। यानी कि आर एच एम जो कि आपको दो विकल्पों में देखने को मिल रहा है। अगले की बात करें तो सब में क्या लगेगा प्लस वन, यानी कि जी से क्या हो जाएगा एच हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन नंबर सी क्या हो जाएगा राइट आंसर हो जाएगा। आई से जे, एन से ओ और जी से एच। क्लियर। चलिए चलिए मूव ऑन करते हैं फटाफट से अगले प्रश्न पर। अगले यदि मैं प्रश्न की बात करूं तो अगला प्रश्न आपका चाइनीज कोडिंग पर बेस्ड क्वेश्चन देखने को मिल रहा है। क्वेश्चन की अगर हम बात करें तो सीधे सीधे हम लोग मूव ऑन करेंगे। पूछा किसके लिए कोड है, तो पूछा है यहाँ पे पार्टी ड्रेसेस के लिए। तो देखेंगे कि गिवन जो आपका यहाँ पे कोड है वहाँ पे पार्टी और ड्रेसेस कहाँ पे देखने को मिल रहा है। तो पार्टी की अगर हम बात करें तो पार्टी यहाँ पे लिखा हुआ दिखाई दे रहा है और ड्रेसेस आपको इन दो जगहों पर लिखा हुआ दिखाई दे रहा है। क्लियर, ड्रेसेस आपको इन दो जगहों पर लिखा हुआ दिखाई दे रहा है। तो क्या इन दोनों से हम ड्रेसेस का कोड निकाल सकते हैं? तो हम ड्रेसेस का कोड नहीं निकाल सकते। क्यों नहीं निकाल सकते? क्योंकि यहाँ पे दूसरा एलिमेंट भी आपको कॉमन देखने को मिल रहा है जो कि क्या है, सी। तो इसके लिए हमें क्या करना होगा, इसके लिए हमें तीसरे सेंटेंस को भी यहाँ पे देखना होगा। इन तीनों में आपको सी कॉमन दिखाई दे रहा है, जबकि ड्रेसेस आपका केवल और केवल दो ही में कॉमन है। तो तीनों में आपका एक कोड भी कॉमन होगा। कोड की अगर हम बात करें तो वीई कोड किसके लिए हो जाएगा, वीई कोड हो जाएगा आपका सी के लिए। क्लियर। इसके बाद अगर मैं बात करूं तो हमें फर्स्ट और थर्ड सेंटेंस में there common दिखाई दे रहा है, यानी कि एक आपका क्या होगा, कोड भी कॉमन होगा और वो कोड आपका क्या है, S U. It means S U किसके लिए कोड हो जाएगा आपका, देयर के लिए हो जाएगा। इसके बाद सेकंड और थर्ड की अगर मैं बात करूं तो सेकंड और थर्ड में आपको कॉमन दिखाई दे रहा है वी। वी की अगर हम बात करें तो यहाँ पे एन एक्स आपका क्या हो जाएगा, कॉमन एलिमेंट हो जाएगा। It means we का कोड क्या हो जाएगा, एन एक्स। अब हमें बताना किसके लिए था, हमें बताना था ड्रेसेस और पार्टी के लिए। तो ड्रेसेस के लिए बच गया आपका टी आई और पार्टी के लिए बच गया एफ एस, यानी कि यही क्या हो जाएगा आपका राइट आंसर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए। क्लियर। तो आसानी से आप बना सकते हैं इस अप्रोच को फॉलो करते हो। फटाफट से मूव ऑन करते हैं अगले प्रश्न पर। अगले यदि मैं प्रश्न की बात करूं तो अगेन डायरेक्ट जाएंगे। डायरेक्ट यहाँ पे बोला है तो हवाई जहाज कहाँ उड़ते हैं, हमें पता है हवाई जहाज उड़ते हैं आकाश में, और आकाश को क्या बोला जा रहा है, स्काई is C. Sky अगर सी है तो आंसर की अगर हम बात करें तो जहाज कहाँ उड़ेंगे, तो जहाज उड़ेंगे फिलहाल के लिए समुद्र में। चलिए बात करते हैं अगले प्रश्न की। अगले यदि मैं प्रश्न की बात करूं तो बोला in certain code language, Haryana civil services की परीक्षा में पूछा गया प्रश्न है। एच reasoning के लिए अगर हम बात करें N I N G. Reasoning की अगर हम बात करें तो यहाँ पे बोला जा रहा है reasoning का कोड क्या है, T B F S M F M G P. Clear, ये हो गया इसका कोड। और मैंने बताया कि जब नंबर ऑफ लेटर ज़्यादा हो तो बेहतर क्या होता है कि हम उसे टू इक्वल पार्ट्स में डिवाइड कर लें। टू इक्वल पार्ट्स में अगर हम डिवाइड करेंगे तो यहाँ से डिवाइड होगा और यहाँ पे लॉजिक की हम बात करें तो ये हो गया पंद्रह, ये हो गया तेरह, यानी कि यहाँ पे माइनस टू हमें लगता हुआ दिखाई दे रहा है इस पर्टिकुलर लेटर के लिए। आगे की अगर हम बात करें तो यहाँ से देख सकते हैं एस का टी हो गया, आर का एस हो गया, ए का बी हो गया और ई का एफ हो गया। एस के टी की अगर हम बात करें तो प्लस वन, आर से एस की अगर हम बात करें तो प्लस वन, ए से बी की बात करें तो प्लस वन और ई से एफ की बात करें तो प्लस वन। ठीक है, सेकंड हाफ में देख लेते हैं। सेकंड हाफ की अगर हम बात करें तो एन से पी यानी कि प्लस का टू और जी से एफ यानी कि माइनस का वन। यहाँ पे अगर हम बात करें प्लेस वैल्यू लिख देता हूं मैं, चलो ये तेरह है, ठीक है चल जाएगा। यहाँ पे और आपका माइनस का वन। यहाँ पे अगर हम बात करें तो नौ से सात यानी कि माइनस का टू और चौदह से तेरह यानी कि माइनस का वन। क्लियर, देखने में लॉजिक थोड़ा सा अटपटा जरूर लग रहा होगा, लेकिन हम क्या करेंगे पहले इसको चेक करेंगे कि जो आपका गिवन वर्ड जिसके लिए हमें कोड निकालना है क्या सेम लॉजिक को फॉलो करते हुए हमें कोई ऑप्शन देखने को मिल रहा है अथवा नहीं। तो यहाँ पे अगर मैं बात करूं auditions, A U D I T I O N S, clear. Two equal parts में इसको डिवाइड करेंगे तो यहाँ से डिवाइड होगा और यहाँ पे हमने क्या किया था माइनस का टू किया था तो टी माइनस टू करेंगे तो हमें मिलेगा क्या एटीन, यानी कि प्लेस वैल्यू किसकी होती है आर की। फिर यहाँ से हमने क्या किया था प्लस वन किया था तो आई में प्लस वन करेंगे तो मिलेगा जे जिसकी प्लेस वैल्यू होती है दस। ए में फिर इसके बाद हम डी में क्या करेंगे प्लस वन करेंगे तो मिलेगा ई जिसकी प्लेस वैल्यू होती है फाइव। You में प्लस वन करेंगे तो हमें मिलेगा वी जिसकी प्लेस वैल्यू होती है ट्वेंटी टू और ए में प्लस वन करेंगे तो हमें मिलेगा बी जिसकी प्लेस वैल्यू होती है टू। क्लियर, तो J E V B, J E V B के साथ आप जाओगे तो एक ही ऑप्शन आपको देखने को मिल रहा है। हालांकि बाकी के एलिमेंट्स को भी हम यहाँ पे चेक करने वाले हैं सेम लॉजिक के साथ। तो जी से लास्ट एलिमेंट से हम आए थे तो माइनस वन किए थे तो एस से माइनस वन करोगे तो आपको मिलेगा आर, तो यहाँ पे आपको आर भी देखने को मिल रहा है। फिर हमने माइनस वन किया था तो एन से माइनस वन करोगे तो मिलेगा एम। फिर इसके बाद अगर हम बात करें तो ओ में आपको क्या कर लेना था, यहाँ पे माइनस का टू कर लेना था तो फिर मिलेगा आपको एम, और आई में प्लस का टू कर लेना था तो आपको मिलेगा के। क्लियर, तो इस प्रकार से सेम लॉजिक के साथ में आपको ऑप्शन नंबर सी बनता हुआ दिखाई दे रहा है एज अ कोड पूछे गए वर्ड के लिए। क्लियर, चलिए फटाफट से मूव ऑन करते हैं अगले प्रश्न पर। अगले यदि मैं प्रश्न की बात करूं तो बोला in a certain code language gone is written as five percentage two hash and medal is written as four hash three dollar at the rate, how will gold be written in that code language. तो हमें क्या करना, फटाफट से हमें देखना है कि जो आपका पूछा गया शब्द है यानी कि गोल्ड, क्या उसका निर्माण हम दिए गए वर्ड के लेटर से कर सकते हैं या नहीं? तो इसलिए आप देख पा रहे हैं जी ओ एल डी आसानी से निर्माण हम कर सकते हैं। इन दोनों में कॉमन क्या कोई एलिमेंट है? तो ई आपको कॉमन दिखाई दे रहा है, ई लास्ट एलिमेंट है, ई यहाँ पे सेकंड एलिमेंट है, तो लास्ट एलिमेंट के लिए कोड हैश और सेकंड एलिमेंट के लिए भी कोड आपको हैश दिखाई दे रहा है। इट मीन्स अगर हम बात करें तो लेटर्स के कोड उनके सामने सामने ही दिए गए हैं। हमें देखना है कोड जी का फर्स्ट एलिमेंट था तो फर्स्ट नंबर पे हमें दिखाई देगा फाइव। क्लियर? गॉन में फर्स्ट नंबर पे हमें दिखाई देगा फाइव। फिर इसके बाद अगर हम बात करें ओ की तो सेकंड नंबर पे हमें दिखाई देगा परसेंटेज। फाइव के बाद परसेंटेज यानी कि दो ऑप्शन हो गए आपके एलिमिनेट। अगले की अगर हम बात करें तो एल एल यहाँ पे लास्ट एलिमेंट है तो लास्ट एलिमेंट के लिए हमें कोड दिखाई देगा एट द रेट, यानी कि आंसर की हम बात करें तो ऑप्शन नंबर बी क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। क्लियर? तो आप सभी को कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है कि आज के सेशन में पूछे गए प्रश्नों में से आपके कितने प्रश्न सही हुए। क्लियर? और इसी प्रकार के अमेजिंग और इंटरेस्टिंग सेशंस के लिए आप हमारे साथ जुड़े रहें। चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करें, जिससे हमें भी मोटिवेशन मिलता रहे कि हम आपके लिए इसी प्रकार से अमेजिंग एंड इंटरेस्टिंग सेशंस को बनाते रहें। तो आज के लिए फिलहाल इतना ही, मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट क्लास में कुछ और अमेजिंग टॉपिक्स और क्वेश्चंस के साथ। Thank you.